Hello everyone, welcome to Academy Plus once again. तो लास्ट के लेक्चर में हमने पढ़ा था matter in our surroundings में कि effect of temperature and pressure क्या होता है। तो आज हम पढ़ेंगे matter in surroundings में we cover the complete three topics. Our first topic is latent heat of fusion. Latent heat of fusion. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि latent heat of fusion होता क्या है। देखो, latent heat of fusion का मतलब क्या है। फर्स्ट, लेटेंट का मतलब होता है हिडन, मतलब कि छुपा हुआ। तो latent heat of fusion क्या होता है? The amount of heat required to convert 1 kilogram of solid substance into liquid without changing the temperature. अब हम समझते हैं एक्चुअली में मतलब क्या है। देखो, फ्यूजन का मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, फ्यूजन का मतलब क्या होता है? Conversion of solid into liquid. तो हम latent heat of fusion क्या बोल सकते हैं? The amount heat required in joules to convert 1 kilogram of solid substance into liquid is known as latent heat of fusion without changing temperature. तो देखो, latent heat of fusion में मैंने क्या बताया कि हम टेम्परेचर को चेंज नहीं कर सकते। अब जैसे कि मैं एक एग्जांपल आपको देती हूँ। एग्जाम्पल क्या है, कंसिडर करो ये एक बकेट है। इस बकेट में मैंने क्या किया, एक सॉलिड आइस फिल करके रख दी रूम टेम्परेचर पे 25 डिग्री सेल्सियस। अब मैंने क्या किया, रूम टेम्परेचर पे मैंने ये सॉलिड आइस जो थी बकेट में डाल के रखा हुआ है। मैं थोड़ी देर बाद देखूंगी कि जो आइस है ना वो कम्प्लीटली मेल्ट हो जाएगी। It will completely converted into liquid water. तो रूम का टेम्परेचर तो वही रहा 25 डिग्री सेल्सियस, टेम्परेचर तो चेंज हुआ नहीं, लेकिन क्या हुआ है, जो फेज था वो सॉलिड से लिक्विड में चला गया। तो इस तरीके की कन्वर्जन को हम क्या बोलते हैं, latent heat of fusion, जिसमें हमें क्या है, टेम्परेचर को चेंज करने की जरूरत नहीं है। देखो, एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ सकता है, हालांकि matter in surroundings में इतने क्वेश्चंस नहीं आते हैं, बट एग्जाम में अगर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आए तो हम लोगों के लिए important क्या है, क्या चीज़ है जो हम, अ, important कंसिडर कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल कि जो हीट होगी वो जूल्स में होगी। सेकेंड, हम क्या बोल सकते हैं कि जो सब्सटेंस है वो 1 किलोग्राम है, और वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सॉलिड से लिक्विड में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है। तो अगर एग्जाम में हमसे कोई पूछे कि latent heat of fusion की यूनिट क्या है, तो the unit is joule per kilogram. Now the second topic is latent heat of vaporization. तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, latent heat of vaporization में सिर्फ एक छोटा सा आपका चेंज होगा। Latent heat of vaporization, as the name suggested, vaporization का क्या मतलब है, वेपर। तो इसमें आप क्या चेंज करोगे, the amount of heat required in joules to convert 1 kilogram of, now it is liquid, 1 kilogram of liquid substance into its vapor phase, into its vapor phase. बाकी पूरी डेफिनेशन सेम है, कोई भी चेंज नहीं आएगा। जैसे कि latent heat of fusion पढ़ा था हमने, वैसे ही latent heat of vaporization रहेगा। क्या कि कितने अमाउंट ऑफ हीट हम चाहिए हमें कि हम क्या करें कि हम लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट कर दें। तो इसमें क्या होगा, सेम एग्जाम्पल कंसिडर कर सकते हो। अब जैसे लिक्विड है, अब मैं लिक्विड को अगर रूम टेम्परेचर में अगेन बकेट में फिल करके रख दूँ तो थोड़ी देर बाद मैं देखूँगी, लेट करो ये जो लिक्विड है इसकी वॉल्यूम कितनी है, 400 एम एल है। मैं नोटिस करूँगी थोड़ी देर बाद, मैं इसको धूप में अगर रख दूँ तो मैं नोटिस करूँगी कि इसकी जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज होके कितनी हो गई है, 300 एम एल। तो जो बाकी का रिमेनिंग 100 एम एल का जो वाटर है, जो चेंज आया है वो कहाँ आया है, 100 एम एल जो वाटर था वो किस में कन्वर्ट हो गया है, वेपर में। So this, so the conversion, this conversion is known as latent heat of fusion and this conversion is known as latent heat of vaporization. एक चीज़ और है, एग्जाम में वैसे ये थियोरेटिकल क्वेश्चन है, आपसे पूछा नहीं जाएगा, बट स्टिल अगर एग्जाम में, क्योंकि कैलकुलेटेड वैल्यू नहीं पूछी जाती है, अगर फिर भी पूछा जाए तो latent heat of water, latent heat of ice क्या होता है वो मैं आपको लिखवा देती हूँ। Latent heat of fusion, that means solid to liquid, is your around 22.4 into 10 की power 5 joule per kg, and if, and if it is latent heat of fusion it is around 33 into 10 की पावर 5 जूल पर केजी। पर ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना important नहीं है, तो ये आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। Now our next topic is evaporation.
तो evaporation हम मैक्सिमम टाइम पढ़ चुके हैं, हमें पता है कि evaporation क्या होता है। जब हम किसी भी लिक्विड सब्सटेंस को इवेपोरेट करते हैं टेम्परेचर रेज करके, तो हम उसको क्या बोलते हैं, evaporation बोलते हैं। तो हम बोल सकते हैं the temperature required to convert the substance from its liquid to vapour phase. The temperature required to convert the liquid substance into its vapor phase now below its boiling point. ये बहुत important है line, below its boiling point is known as evaporation. इसमें ना आप टेम्परेचर ना लिख के लिखो the process to convert, the process, the process, the process of conversion of the liquid substance. अब देखो evaporation में क्या है, evaporation बेसिकली क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम क्या करते हैं, किसी भी लिक्विड सब्सटेंस को वेपर फेज में कन्वर्ट करते हैं। बट important फैक्टर क्या है इसमें देखने वाला, बिलो इट्स बॉइलिंग पॉइंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, क्यों है आप वो ध्यान से देखते हैं। देखो क्या होता है, लेट करो मैंने कोई चाइना डिश ली है, किसी वायर गॉज पे मैंने चाइना डिश ली और इस पर मैंने हीट करके बर्नर लगा दिया। ये एक हीटिंग फ्लेम है, you can call it as burner. अब मैंने इसमें क्या किया, मैंने इसमें लिक्विड रखा। लिक्विड क्या है, वाटर ले लो, क्योंकि हमें पता है कि वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो क्या होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। अब देखो वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। अब इस पॉइंट पे क्या होगा कि जो वाटर है वो वेपर में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो चुका होगा, मींस वेपर कंप्लीटली कमेंसेस हो चुकी है, बल्कि आधे से ज़्यादा पानी क्या है वो आपका वेपर में कन्वर्ट हो चुका है। तो अगर मैं बोलूँ, आप नोटिस करोगे अगर घर पे भी, तो आपने क्या नोटिस किया होगा कि डिश में जो वाटर होता है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से बिलो टेम्परेचर पे ही आपका क्या होता है, वेपर बनना स्टार्ट हो चुका होता है। थोड़े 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 वेपर्स क्या होते हैं, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से बिलो पे ही आने लगता है। बेसिकली हंड्रेड डिग्री सेल्सियस का कंप्लीट मतलब क्या होता है कि इस पॉइंट पे ना आपको वाटर की जो फेज़ है, अगर अब मैं उसके फेज़ के बारे में बात करूँगी तो आपको सिंगल फेज़ वेपर फेज़ मिलने वाली है। तो यहाँ पे ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इस वर्ड को नोट करो, below its boiling point is known as evaporation.
Now our next topic is factors affecting evaporation. तो हमारा जो फर्स्ट फैक्टर है वो क्या है, टेम्परेचर। देखो टेम्परेचर कैसे है हमारा फर्स्ट फैक्टर। हमें पता है कि हम अगर समर्स में क्लोथ्स को ड्राई करते हैं तो समर्स में क्लोथ्स बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं एज़ कंपेयर टू विंटर। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमें पता है कि समर में क्या होता है कि जैसे कि लेट करो ये क्लोथ है, it is a piece of cloth, तो इस पर क्या है, वाटर वेपर्स हैं। अब जब इस क्लोथ का टेम्परेचर रेज होगा, टेम्परेचर अगर क्लोथ का हम रेज करेंगे तो क्या होगा, ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं due to the feel of temperature, due to the heat, water के जो ड्रॉपलेट्स हैं उनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो क्या होगा, आपका ब्रेक होना स्टार्ट हो जाएगा। वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ब्रेक होना स्टार्ट होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो अपने सरफेस से बाहर आने लगेंगे। तो इसलिए क्या होता है, जब हम टेम्परेचर रेज करते हैं ना तो रेट ऑफ evaporation भी रेज हो जाता है। तो मैं बोल सकती हूँ कि rate of evaporation increases on increasing the temperature. और इसका एग्जाम्पल क्या है, clothes in summer dry faster than clothes in winter. So this is our first factor which is known as temperature. Now our second factor is surface area. अब देखो, अगर मैं सरफेस एरिया के बारे में बात करती हूँ तो कंसिडर करो कि मेरे पास एक ये प्लेट है और मेरे पास एक इतनी बड़ी प्लेट है। तो अगर मैं इस पे वाटर स्प्रेड करती हूँ और अगर मैं इस पे भी सेम वाटर स्प्रेड करती हूँ तो हमें पता है कि जो वाटर की स्प्रेडिंग होगी, इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है, तो इस पे जो वाटर स्प्रेड होगा वो भी ज़्यादा होगा क्योंकि इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर सरफेस एरिया ज़्यादा होता है तो रेट ऑफ evaporation भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। इसके लिए एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, मैं आपको वो करवाती हूँ।
कंसिडर करो ये एक बॉइलिंग ट्यूब है, इस बॉइलिंग ट्यूब में मैंने 20 एम एल वाटर ऐड किया। ये क्या है? Boiling tube, and this is our china dish. इसमें भी मैंने 20 एम एल वाटर ऐड किया। अब देखो हमें पता है जो चाइना डिश होती है, चाइना डिश का जो सरफेस एरिया होता है ना वो बॉइलिंग ट्यूब से ज़्यादा होता है, वी नो दैट। अब क्या होगा कि जो रेट ऑफ evaporation होगा, क्योंकि इसका सरफेस एरिया कम है, इसकी वजह से क्या होगा कि इसमें जो लिक्विड है ना वो देर में इवेपोरेट होगा, लेकिन इसका क्योंकि सरफेस एरिया ज़्यादा है तो इसमें जो लिक्विड है वो जल्दी इवेपोरेटेड होगा। जैसे कि कंसिडर करो, लेट करो कि जो बॉइलिंग ट्यूब में 20 एम एल वाटर है, इसको इवेपोरेट होने में 2 मिनट्स लगे, लेकिन वही वाटर अगर मैं चाइना डिश में डालूंगी तो इसको इवेपोरेट होने में 1 मिनट 15 सेकेंड्स का टाइम लगा। सो क्वेश्चन पेपर में इस तरीके से आ सकता है कि अगर बॉइलिंग ट्यूब में आपको 20 एम एल वाटर हमने दिया और वही चाइना डिश में दिया तो बॉइलिंग ट्यूब में 2 मिनट्स क्यों लगे और चाइना डिश में one point five fifteen seconds क्यों लगे, one point fifteen minute sorry. तो आप इसके पीछे रीज़न क्या दोगे कि जो सरफेस एरिया है of china dish is greater than surface area of boiling tube, therefore rate of evaporation, rate of evaporation in china dish is greater than rate of evaporation in boiling tube. ये important है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्वेश्चन इस पे बन सकता है। Now our next topic is, next factor is wind. Our next factor is wind. अब देखो विंड के लिए ना एक अच्छा एग्जाम्पल है। अब हम जैसे क्या करते हैं, जब हमें बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रही होती है, हम क्या करते हैं, हम एसी में बैठ जाते हैं। हम एसी में क्यों बैठते हैं? बिकॉज वी नो दैट कि एसी में बैठने से जो विंड की स्पीड होती है वो ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो स्वेट है वो बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है एज़ कंपेयर्ड कि अगर आप सिर्फ फ़ैन के नीचे बैठेंगे तो। So the reason is this कि विंड की जो स्पीड होती है, उसकी जो फ़ैन स्पीड होती है ना वो ज़्यादा होती है। तो आप बोल सकते हो कि अगर विंड की स्पीड ज़्यादा होगी, आपने देखा होगा अगर आप क्लोथ्स को किसी ओपन एरिया में सुखाते हो तो क्लोथ्स बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं, लेकिन अगर आप उन्हीं क्लोथ्स को किसी क-, कवर्ड एरिया में सुखाओगे या जहाँ पे विंड की स्पीड कम होगी या जहाँ पे विंड नहीं होगी तो क्या होगा, क्लोथ्स बहुत देर में ड्राई होता है। तो मैं बोल सकती हूँ कि जो विंड की स्पीड होती है, speed of wind increases the rate of evaporation. मतलब कि अगर विंड की स्पीड ज़्यादा होगी तो रेट ऑफ evaporation भी क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा। तो इसका एक एग्जाम्पल वही है, clothes dry faster in windy season. So our fourth factor and the last factor is humidity. देखो ह्यूमिडिटी में क्या होता है, ह्यूमिडिटी में क्या होता है कि है ना, एयर में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है। ह्यूमिडिटी का मतलब ही क्या है कि जो एयर में मॉइस्चर है, moisture in air is more. तो इसका मतलब क्या है ह्यूमिडिटी में कि एयर में जो मॉइस्चर का कंटेंट होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। तो मॉइस्चर इन एयर अगर ज़्यादा होगा तो उससे क्या होगा, consider this, this is a cloth, इस पे वाटर के पार्टिकल्स हैं। अब इस पे मॉइस्चर ज़्यादा होने का मतलब क्या है कि इस क्लोथ पे और वाटर की कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी। मीन्स अगर मैं evaporation करूँगी क्लोथ के ऊपर से तो क्या होगा, एयर में ऑलरेडी बहुत सारा मॉइस्चर है तो उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा कि वो और वाटर की ड्रॉपलेट्स को रिटेन करे। तो हम क्या बोल सकते हैं कि अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी, increases humidity decrease the rate of evaporation. Now our next topic is, next and the last topic is diffusion. Diffusion मैंने आपको बताया था, जब हम किन्हीं दो सब्सटेंस को मिक्स करते हैं ना तो हम उसको क्या बोलते हैं, diffusion बोलते हैं। The mixing of two substances with each other is known as diffusion. अब देखो डिफ्यूजन में ना हमारे पास तीन तरीके के होते हैं। First diffusion in solid, second diffusion in liquid and third diffusion in gases. मैंने आपको डिफ्यूजन का एक शॉर्ट रिव्यू पहले दिया हुआ है, अब मैं आपको थोड़ा डिटेल में बताती हूँ कि डिफ्यूजन कैसे होता है। अब देखो, लेट करो मेरे पास कोई सॉलिड सब्सटेंस है या कोई सॉलिड ब्लॉक है। मैंने ब्लॉक, ये दो ब्लॉक्स हैं, ब्लॉक ए एंड बी, और मैंने इन ब्लॉक्स को क्या किया है, कंबाइन कर दिया। This is block A and this is block B. मैंने इन दोनों ब्लॉक्स को टू टू थ्री ईयर्स के लिए कंबाइन करके छोड़ दिया। तो मैं क्या देखूंगी कि थ्री इयर्स बाद ये जो दोनों ब्लॉक्स हैं ना, ये ज्वाइन हो गए हैं। अब मैं इनको अगर अलग करने की कोशिश करूंगी ना, ये अलग नहीं होंगे। तो इससे मैं क्या बोल सकती हूँ कि डिफ्यूजन जो होता है ना सॉलिड्स में, वो बहुत स्लो होता है या फिर नेग्लिजिबल होता है। मतलब कि अगर मैं इन दोनों सॉलिड्स को, जैसे कि लेट करो ये दो सॉलिड चॉक्स हैं, मैं अगर इनको ऐसे रख दूं तो क्या ये दो मिनट के अंदर अंदर ज्वाइन हो सकती है? नहीं हो सकती, बहुत टाइम लगेगा। लेकिन मैं इनको टू थ्री ईयर्स के लिए अगर छोड़ दूं तो ये क्या करेंगे, ज्वाइन हो जाएगी। सिमिलरली है ना, हमारे पास एक एग्जाम्पल और भी है ब्लैक बोर्ड का। आपने नोटिस किया होगा, जैसे मैंने ब्लैक बोर्ड पर लिख रखा है, अगर मैं टू थ्री डेज़ बाद मैंने इसको लिखना, मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूँ और टू थ्री डेज़ बाद अगर मैं आके ब्लैक बोर्ड रब करूँ तो मैं क्या नोटिस करूँगी कि कुछ पार्टिकल्स ना चौक के वो ब्लैक बोर्ड पे सस्पेंड हो गए हैं। मीन्स मैं कोशिश कर रही हूँ वो रब करने की, लेकिन वो रब नहीं हो रहे हैं। तो ऐसा कब होगा कि कुछ जो पार्टिकल्स होंगे ना, वो सॉलिड का जो ब्लैक बोर्ड है उसके अंदर है ना डिफ्यूज़ हो जाएंगे। तो इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन। लेकिन सॉलिड में ना डिफ्यूजन प्रोसेस बहुत स्लो होता है। ऐसे ही अगर मैं लिक्विड की बात करूँ तो लिक्विड के लिए I have a good example. Liquid में आप क्या कर सकते हो, कंसिडर दिस, मेरे पास एक बीकर है, बीकर में वाटर है। अब मैंने क्या किया, इसमें बाहर से पोटेशियम परमैंगनेट सॉल्यूशन ऐड कर दिया कि M N O four solution. हमें पता है कि M N O four solution का कलर क्या होता है, पर्पल होता है। मैं थोड़ी देर बाद नोटिस करूँगी कि जो बीकर में मैंने सॉल्यूशन ऐड किया है ना, उसमें कुछ इस तरीके से अलग-अलग कलर की मिक्सिंग हो रही है, लेकिन वो कंप्लीट मिक्सिंग नहीं हुआ। लेकिन मैंने थोड़ी देर बाद और नोटिस किया तो मैंने देखा कि अब जो सॉल्यूशन है वो कंप्लीट कैसा हो चुका है, पर्पल। मीन्स जहाँ पे सॉल्यूशन का कलर कलरलेस था अब वो क्या हो गया है, कंप्लीट पर्पल। तो इस, इस तरीके के प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, diffusion in liquids. Diffusion in liquids means solid से तो फास्टर हुआ लिक्विड में डिफ्यूजन, क्योंकि क्या हुआ उसमें तो मैंने थ्री इयर्स के लिए ब्लॉक को कंबाइन करके रख दिया, लेकिन इसमें क्या हुआ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स या फ्रैक्शन ऑफ मिनट में कलर चेंज हो गया, लेकिन थोड़ा स्लो प्रोसेस है, इतना भी फास्ट प्रोसेस नहीं है, थोड़ा स्लो है। तो जो लिक्विड्स में मैं बोल सकती हूँ कि लिक्विड्स में जो डिफ्यूजन होती है वो सॉलिड से ग्रेटर होती है। Similarly the third and the last topic is diffusion in gases. अब गैसेस में देखो क्या होगा, लेट करो ये कंटेनर है, इसमें मैंने गैस ए रख दी, इधर गैस बी रख दी, इधर सी एंड इधर गैस डी। मुझे पता है कुछ सेकंड्स के बाद सारी की सारी जो गैसेस है ना वो मिक्स हो जाएंगी और मेरे लिए डिफ्रेंशिएट करना इम्पॉसिबल होगा कि इनमें से A B C D gas कौन सी है। तो इसका मतलब गैस बहुत जल्दी डिफ्यूज़ हो जाती है, कोई भी आपको एरिया गिवन हो गैस बहुत जल्दी डिफ्यूज़ होती है। तो मैं बोल सकती हूँ कि जो गैस होती है उसके अंदर डिफ्यूजन प्रोसेस सबसे फास्टर होता है। तो एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं from which of the following, या फिर क्वेश्चन थोड़ा अगर मुझे कॉम्प्लिकेट सा करना है, among the following in which rate of diffusion is faster, और आपका वो होगा first spreading of perfume in air, mixing of two solutions, two colored solution, and third chalk over blackboard. तो हमें पता है कि spreading of perfume in air किस तरीके की डिफ्यूजन होती है, एक तरीके से गैशियस डिफ्यूजन है। ये कैसी है, mixing of two coloured solution liquids, और ये कैसी है, solid. So the correct answer is this, because diffusion in gases is greater than liquid and is greater than solid.
सो आई होप आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। हमारा इसी के साथ matter in our surroundings का थियोरेटिकल पार्ट कवर होता है। इन नेक्स्ट वीडियो मैं आपको एक क्वेश्चनरी NTSE बेसिस पे कराऊंगी और आपको पास्ट ईयर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स कराऊंगी। If you have any issues regarding any question, any topic, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Do like our channel, subscribe and share. We will.